मुख्यमंतरी योगी आदितनात ने मंतरी परिशत की आज एक बड़ी बैठक अपने आवास पर बुलाई है जिसमें उन प्रभारी मंतरियों को भी बुलाया गया है जिनको दस विधानसभा के उपचुनाव वाली सीटों की जिम्मेदारी दी गई थी और ये चर्चा निकल क करारी है कि अब मंतरियों का जो प्रभार वाली सीटे थी उनको बदला गया है उत्तप्रदेश सरकार में कैबिनेट मंतरियों प्रकाश राजबर हमारे साथ मौजूद है सर दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है सर और कुछ मंतरियों की सीटों को भी सर बदला का प्रभारी बनाया गया है और वहां के अंदरो प्रदेश सरकार की जो योजनाएं हैं विकास के लिए जो काम हो रहा है योजना चल लए है और आपसी सवहार्द बनाये रखना लोगों की समस्याओं को सुनना उसका निस्तारण करना एक बड़ी सर चुनोती वाली सीट आपको दे दी गई है सुल्तानपूर के मामले कोई लेकर सर आपने देखा अखिलेश यादो जो है वो लगतार हमला बोल रहे हैं कि पुलिस जो है वो चपल पहन कर इंकाउंटर कर रही है फरजी एंकाउंटर की योगी सरकार ने इंको राजधानी बना दिया है तो आपको लगता है कि सर एक बड़ा जो डेंट है सर वो अखिलेश यादो पहुंचा रहे हैं इसको कैसे मैनेज करेंगे जब उनकी सरकार थी तो मुकेश राजभर का काउंटर इंकाउंटर हुआ आजमगड का रहने वाला जब मैं उनसे खुद मिला था तो उन्होंने कहा कि पुलिस ने जो किया वो सही किया है और वो अपराधी था पचीस हजार का इनामी था वही सवाल आज हम अखिलेश जी से पूछ रहे हैं कि जब राजभर का इंकाउंटर हुआ तब तो आपने ये बात मुझे समझाई किया लेकिन जब सुल्तानपूर की घटना को लेकर पुलिस और मंगीस यादों में मुट भेड हुई है उसमें सैलेश राजभर नाम का सिपाही आज भी हस्पीटल में जिन्दगी और मौस से जुज रहा है आप तो उसके भी से में नहीं बोल ले हो चुकि आप जातिवादी का परचे दे रहे हो जब सरकार आपकी थी मुसल्मानों का ओट बीस परशन लेते हो अपनी जाती को हिस्सा देते हो नाई गोण पाल प्रजापती बिंद के वट मला राजभर आरा करक बंसी बंजारा बहलिया जाट को छोड़ देते हो कि वही गाना अमिताब बच्चन का याद आता है जब इनका ओट लेकर के सरकार बना लेते हो तो फिर गाना गाते हो कि मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है तो आज जिस तरह आप चर्चा कर रहे हो मंगेस यादोग को लेकर के ये प्रस्णचिन खड़ा हो रहा है यादोग कम्निटी पर अज अखिले शादो ने एक बड़ा हमला सर सीम योगी पर किया कि माफिया और मठाधीश में कोई अंतर नहीं होता है तो आप को क्या लग रहा है कि सीम पर इस तरीके की जो टिपड़ी है सर कितना सही है उसका जब आप खुछ सीम देंगे और मुझे जो जानकारी है जो मठ में मठाधीश मठ के मालिक होते हैं ओ जंता के हित के लिए लोगों को असिरबात देने के लिए जो लोग जाते हैं उनको प्रसाद देते हैं उनको दूआ देते हैं को खुसाली आवन shown की बात करते हैं और अपराधी कि लूट करता है अपरात करता है लोगों को गुली मारता है लोगों को चीनता है अपराधी का तो ये काम होता है लेकिन मठाधिस का ये काम अपराध की दुनिया में अपराधी की कोई जाती नहीं होती है। सरसट मुसल्मान अपराधी इनकाउंटर हुआ है। तो कभी इस तरह का उन्होंने प्रेस करके इतना भावखो करके, इतना प्रेम, इतनी ममता अपराधी को ले करके। तो नहीं दर्साया। जात मारा गया, इनकाउंटर में अपराधी मारा गया। तो आपका प्रेम कहा था आज शिर्फ आपका प्रेम मंगेश यादों पर उबरा है आप साबित करो करना चाहते हो कि हम यादों के नेता है